अब बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ, जो दो डॉक्टर्स की मौत से जुड़ी हुई है। दिल्ली में कोरोना वायरस के दौर में पिछले तीन महीने से लगातार ड्यूटी करने वाले डॉक्टर की बयालीस साल में कोरोना से मौत हुई। उत्तर प्रदेश के चंदौसी के रहने वाले थे डॉक्टर जावेद अली और उन्होंने अपना मेडिकल एजुकेशन रसिया से कंप्लीट किया था। डॉक्टर जावेद अली दिल्ली के नेशनल हेल्थ मिशन के साथ दिल्ली में कोरोना वायरस पेशेंट का इलाज कर रहे थे। 24 जून को उनका कोविड टेस्ट किया गया था और वो कोरोना पॉजिटिव पाए गए। फिर उन्हें सांस लेने में तकलीफ़ होने लगी, जिसकी वजह से उन्हें प्राइवेट हॉस्पिटल में एडमिट करवाना पड़ा। हॉस्पिटल में उनकी हालत में कुछ सुधार नहीं आया और आखिरकार उनकी मौत हो गई। इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट के मुताबिक डॉक्टर अली लगातार पिछले तीन महीनों से लोगों का इलाज करने में मसरूफ़ थे। कमाल की बात ये रही कि उन्होंने ईद के दिन भी कोई छुट्टी नहीं की और इंसानियत की खातिर अपना फ़र्ज़ बराबर निभाते रहे। बढ़ते कोरोना मरीज़ और बुनियादी सहूलियात और इक्विपमेंट पूरी तरह से नहीं होने की वजह से ऐसे मामलात सामने लगातार आ रहे हैं। इसी के साथ एक दूसरे डॉक्टर जिनकी मौत कोरोना की वजह से लखनऊ में हुई, डॉक्टर अजीज़ुद्दीन शेख, जो सिर्फ 40 साल के थे और इनका ताल्लुक़ राजस्थान से था। आपको बता दें कि कोरोना के इस दौर में भी तकरीबन 16 से 17 घंटे लोगों की खिदमत करने का अपना फ़र्ज़ बखूबी निभा रहे थे। डॉक्टर अजीज़ुद्दीन के घर वालों ने बताया कि वो अपने मरीज़ों से फ़ीस भी काफ़ी कम लेते थे और गरीब लोगों का काफ़ी ख्याल रखते थे। आपको बता दें कि डॉक्टर अजीज़ुद्दीन को कोरोना वायरस के सिम्टम्स महसूस होने पर उन्होंने अपने आप को आइसोलेट किया था और जब उनका कोविड टेस्ट रिजल्ट पॉजिटिव आया तो उन्हें हॉस्पिटल में एडमिट करवाया गया, जहां इलाज के दौरान उनकी मौत हो गई। आपको बता दें कि दोनों डॉक्टर्स की मौत पर उनके घरवाले काफ़ी सदमे में हैं। डॉक्टर अजीज़ुद्दीन की तारीफ़ करते हुए उनकी मौत के बाद उनके एक पेशेंट आलोक सिंह ने एक वाक़े का जिक्र करते हुए लिखा कि जब मैंने डॉक्टर साहब से पूछा था कि आप क्यों इतने कम चार्जेस लेते हैं, तो उनका जवाब था कि मुझे अल्लाह के पास जवाब देना है। उन्होंने इस वाक़े को नकल करके आगे कहा कि वो सच्चाई जो डॉक्टर साहब ने हमारे लिए छोड़ी है वो हमेशा हमारे गम की वजह बनेगी। ये बात हैदराबाद के सांसद और ए I am I am के सदर असदुद्दीन ओवैसी ने अपने Facebook Page पर एक वेबसाइट के आर्टिकल का हवाला देते हुए लिखा। आलोक सिंह ने ऐसी बात इसलिए कही क्योंकि हमें मालूम है लोगों को इलाज करवाना काफ़ी महंगा पड़ रहा है। ऐसे वक्त में भी डॉक्टर अजीजुद्दीन लोगों के साथ जो बर्ताव करते थे उसे कभी नहीं भुला सकते हैं। डॉक्टर अजीजुद्दीन एक मुसलमान थे और इस्लाम सिखाता है कि हमें अल्लाह ने पैदा किया है और एक दिन उसी की तरफ लौट कर जाना है और उसे इस ज़िंदगी का हिसाब देना है। अगर सब लोग आखिरत के दिन पर भरोसा रखेंगे तो जो दुनिया में लूट मार और दुनिया की सारी परेशानी है वो दूर हो जाएगी।
ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें।